नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का हमारे चैनल Worlds Green में स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गेहूं की खेती में सिंचाई के बारे में कि आपको गेहूं की खेती में कब सिंचाई करनी चाहिए और कौन-कौन सी खाद आपको सिंचाई के समय डालनी चाहिए। सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गेहूं की सिंचाई पानी की उपलब्धता, मिट्टी के प्रकार और पौधे की आवश्यकता के हिसाब से सिंचाई करनी चाहिए। गेहूं की फसल के जीवन चक्र में तीन अवस्थाएं आती हैं, जैसे कि जड़ें निकलना, पहली गांठ बनना और दाना बनना, जिन पर सिंचाई करना बहुत अति आवश्यक है। यदि सिंचाई के लिए जल पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हो तो पहली सिंचाई 21 दिन पर, इसके बाद आपको 20 दिन के अंतराल पर अन्य पांच सिंचाई कर देनी चाहिए। तो कुल मिला के आपको छः सिंचाई अपनी खेती में करनी चाहिए अगर आपके पास पानी की उपलब्धता है। तो यहाँ पे मैं आपको सिंचाई के बारे में बता रहा हूँ। तो पहली सिंचाई आपको कब करनी चाहिए? अगर आपने खेतों में गेहूं की बौनी किस्मों यानी हाइब्रिड किस्मों को लगाया है तो इसके लिए आपको जो पहली सिंचाई करनी है वो करनी है आपको बुआई से 20 से 25 दिन पर सिंचाई कर देनी चाहिए। अगर आपने खेतों में गेहूं की लंबी किस्मों की बुआई की है तो इसके लिए आपको सिंचाई जो करनी है पहली, वो बुआई के लगभग 30 से 35 दिन बाद ही आपको सिंचाई करनी है। तो पहली सिंचाई आपको 20 से 25 दिन में कर देनी है और इसके लिए आपको लेना है 45 किलोग्राम यूरिया, 5 किलोग्राम आपको माइक्रो न्यूट्रिएंट फर्टिलाइज़र प्रति एकड़ के हिसाब से जड़ों के पास देकर ही आप सिंचाई करें। यानी सिंचाई के एक दिन पहले या सिंचाई करने से पहले आप ले सकते हैं 45 किलोग्राम यूरिया, 5 किलोग्राम माइक्रोन्यूट्रिएंट फर्टिलाइज़र। आप खेतों में अच्छी तरह से बिखेर दीजिए और उसके बाद आप सिंचाई कर सकते हैं। दूसरी सिंचाई जो आपको करनी है वो करनी है आपको बुआई के 40 से 50 दिन बाद आपको दूसरी सिंचाई करनी है। दूसरी सिंचाई के समय आपको लेना है 45 किलोग्राम यूरिया, 5 किलोग्राम आपको ले सकते हैं इफ्को का सागरिका, ये आपका दानादार सागरिका आता है इफ्को। इस दोनों को मिक्स करके अच्छे से आप प्रति एकड़ की दर से जड़ों के पास डालकर सिंचाई कर दें। तो दूसरी सिंचाई आपको करनी है 40 से 50 दिन बाद। तीसरी सिंचाई की बात करें, तीसरी सिंचाई आपको बुआई के लगभग 60 से 70 दिन बाद कर देनी है। चौथी सिंचाई की बात करें, चौथी सिंचाई आपको फूल आने की अवस्था या अर्थात बुआई के 80 से 90 दिन बाद आपको कर देनी है। पांचवी सिंचाई आपको बुआई से 100 से 110 दिन के बाद कर देनी है। छठी सिंचाई जो आपको करनी है वो करनी है 130 से 140 दिन के बीच में आप छठी सिंचाई कर सकते हैं। तो कुल मिला के आपको गेहूं की खेती के लिए 5 से 6 सिंचाई पर्याप्त होती है। 5 से 6 सिंचाई करने से गेहूं की खेती में उपज काफ़ी अच्छी होगी। तो किसान भाइयों, आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को अपने किसान भाइयों के साथ शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।